कैसा होगा अगर GST Portal से रिलेटेड दो तीन टॉपिक्स मैं आपको एक ही वीडियो में बताऊँ। एक सर का मैंने कमेंट्स रिसीव किया था, सर को मैं thanks करना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। कमेंट्स उनका ये था, वो ये कह रहे थे कि जीएसटी को पोर्टल को जब हम देखते हैं तो काफ़ी कंफ्यूजन होती है, बट जब आप बताते हो कि जीएसटी के पोर्टल पे ऐसे ऐसे वर्क करना है, ऐसे ओपन करना है, ऐसे रिपोर्ट्स को देखना है, तो वो काफ़ी ईजी हो जाता है। Thank you so much. अगर आपको मेरे टीचिंग वे ईजी लगता है और आप इजीली समझ पाते हैं तो ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात है कि मैं आप लोग को कन्विंस कर पा रही हूँ, समझा पा रही हूँ, एक्सप्लेन कर पा रही हूँ इन ईजी वर्ड्स। तो मैंने सोचा कि ये होता है क्योंकि जब मैं वर्क करती थी और जब उस टाइम जब आप फर्स्ट बार पहली बार वर्क करते हैं और जीएसटी के पोर्टल को लॉगिन करते हैं तो काफ़ी डर जाते हैं। मैं भी काफ़ी डर जाती थी जब जीएसटी का वर्क मुझे नहीं आता था और जीएसटी के पोर्टल को लॉगिन करती थी तो मुझे काफ़ी डर लगता था कि कहीं किसी ऑप्शन पे क्लिक ना हो जाए और कहीं कुछ गलत चीज़ें और डॉक्यूमेंट जो हैं वो सबमिट ना हो जाए। तो मैं काफ़ी डर डर के ओपन करती थी और कई बार तो मैं ओपन ही नहीं करती थी। तो मैं समझ सकती हूँ कि जीएसटी के पोर्टल को लॉगिन करने के बाद काफ़ी सारी चीज़ें मुझे भी समझ में नहीं आती थी, बट जैसे जैसे टाइम निकलता है, आप एक्सपीरियंस करते हैं, चीज़ों को सीखते हैं, तो वो चीज़ें ईजी हो जाती हैं। तो आपके लिए भी चीज़ें ईजी हो जाएंगी। मैं आप सभी लोग के साथ हूँ, मैं आप सभी को सिखाऊंगी, धीरे धीरे हम सीखेंगे। एक ही बार हाई लेवल का वर्क नहीं सीख सकते हम, धीरे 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 हम सीखेंगे और हम सारी चीज़ें सीखेंगे। तो मैंने सोचा कि आज के इस वीडियो में मैं आपको दो तीन टॉपिक सिखाती हूँ GST Portal से रिलेटेड। वो ये उन लोगों के लिए है जो GST Portal पे वर्क नहीं करते हैं, यूज़र आईडी एंड पासवर्ड उनके पास होते हैं बट GST Portal पे वो वर्क नहीं करते हैं। अगर आप वर्क नहीं करते हैं तो आप वर्क नहीं करते हैं तो आप कैसे वर्क को चेक कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि जो रिटर्न होता है वो आपके सीनियर करते हैं या फिर सीए करते हैं, बट आपसे वो टाइम टू टाइम कहते हैं कि GSTR-1 report जो है वो पोर्टल से डाउनलोड करके दे दीजिए, GSTR-2B reports जो है वो जीएसटी के पोर्टल से डाउनलोड करके दे दीजिए। तो ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो आपको अगर बेसिक नॉलेज होगा तभी आप वहाँ से जीएसटी के पोर्टल से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको सबसे पहले बताऊंगी कि GSTR-1 का जो समरी होता है वो आप मंथ वाइज कैसे डाउनलोड कर सकते हैं जीएसटी के पोर्टल से। सेकेंड हम देखेंगे कि GSTR-2B जो है वो भी आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं जीएसटी के पोर्टल से। थर्ड मैं आपको बताने वाली हूँ जीएसटी के पोर्टल पे दो जो टेबल ऐड किए गए हैं, टेबल नंबर 14 एंड टेबल नंबर 15, ये दोनों किन के लिए है, किस लिए है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। और लास्ट जीएसटीआर के टेबल में, अमेंडमेंट के टेबल में वहाँ पे जिस फोर्टीन ए एंड फिफ्टीन ए जो है वो भी ऐड किया गया है। तो ये सारी चीज़ें हम इस एक वीडियो में देखने वाले हैं। तो आप काफ़ी सारी चीज़ें GST Portal से रिलेटेड आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं।
चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोग से रिक्वेस्ट है, मेरे इस चैनल को सपोर्ट कीजिए और मेरा एक और चैनल इंग्लिश लैंग्वेज में है, मैं काफ़ी मेहनत कर रही हूँ। मैं दो चैनल को एक साथ रन कर रही हूँ, एक हिंदी लैंग्वेज में है और एक इंग्लिश लैंग्वेज में है। इंग्लिश लैंग्वेज वाला जो मेरा चैनल है मैंने जुलाई में स्टार्ट किया था और काफ़ी टाइम हो गया है और उस पर सब्सक्राइबर नहीं गेन हो रहे हैं, व्यू नहीं गेन हो रहा है, तो प्लीज़ उस चैनल को सपोर्ट कीजिए सो that वो चैनल भी मोनिटाइज हो सके और मैं काफ़ी सारे लोगों की मदद कर सकूं जो लोग अकाउंटिंग का वर्क इंग्लिश लैंग्वेज में सीखना चाहते हैं। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी और आप हमेशा अपडेट रहेंगे। अकाउंटिंग से रिलेटेड वर्क और टैक्सेशन से रिलेटेड वर्क मैं अपडेट करती रहती हूँ टाइम टू टाइम। तो चलिए आज का जो वीडियो है वो स्टार्ट कर लेते हैं।
GST Portal को लॉगिन कर लीजिए। सबसे ऊपर services, then return and return dashboard पे आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप देख सकते हैं एक न्यू स्क्रीन ओपन हो गई है, जहाँ से जिस भी मंथ का आपको ओपन करना है वो मंथ सेलेक्ट करके सर्च पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आप जब स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो GSTR-1 शो होगा, आपको व्यू पे क्लिक करना है। तो हम व्यू पे क्लिक करेंगे। अगर आपको GSTR-1 portal से डाउनलोड करना है किसी भी मंथ का तो वो मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ। तो यहाँ पे आपको सारे शो होंगे कि कितना बी टू बी है, बी टू सी है, सारी details, debit note, credit note, unregistered person से, रजिस्टर्ड पर्सन से, एक्सपोर्ट, सारी जो आपने फील किया होगा अपना आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल वो आपको सारी शो होंगी। अब आपको व्यू समरी पे क्लिक करना है, नीचे सबसे आपको शो हो रहा है, उस पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपको स्क्रीन पे जो समरी है वो कंप्लीट शो हो रही है। तो इस तरीके से आपने किस किस कॉलम में क्या क्या इन्फॉर्मेशन फील की है वो एक समरी में आपको यहाँ पे शो होगी। अगर इसी समरी को आपको डाउनलोड करना है तो नीचे आपको देखिए डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक करना है। आपका जो पीडीएफ है वो रेडी टू शो हो जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपको यहाँ पे शो हो रहा है कि ये जो आपका जो है ये फाइनल है और यहाँ से आप सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं और इसको आप सेव कर सकते हैं। सीए अगर मांगते हैं तो सीए को आप दे सकते हैं और अगर आपके सीनियर मांगते हैं कि इस मंथ का हमें GSTR-1 portal से डाउनलोड करके बता दीजिए, सेंड कर दीजिए, तो अगर आपको आता होगा तभी तो आप बताएंगे। तो इस तरीके से आपको डाउनलोड करना है। अगर आप रिटर्न का वर्क नहीं करते हैं तो ये बेसिक जो वर्क है वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद सेकेंडली मैं आपको बताने वाली हूँ, हम सर्विसेज में चलेंगे, रिटर्न में एंड रिटर्न डैशबोर्ड पे। उसके बाद यहाँ देखिए आपको मंथ सेलेक्ट करना है, जिस भी मंथ का आपको देखना है, और उसके बाद आप सर्च पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करेंगे आपको जो थर्ड वाला है GSTR-2B, अगर आपके जो सीनियर है बोलते हैं कि मैं GSTR-2B Download करके दीजिए, या फिर आप रिकन्सिलेशन पर्पज़ से भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपके यहाँ पे रिकन्सिलेशन पर्पज़ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड पे क्लिक कीजिए। नीचे आपको देखिए generate Excel file to download, Excel file में आप डाउनलोड करके करना चाहते हैं तो एक्सेल फाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपका G S T R two B है, अगर कहीं आप ज्वाइन करते हैं न्यू जगह पे और वहाँ पे लोग कहते हैं, आपके सीनियर्स वगैरह कहते हैं कि G S T R two B download कर लो और उसको टैली से मैच कर लो, जो इनवाइस नहीं है वो हमें बता दो। तो जब आपको पता होगा तभी तो आप डाउनलोड कर पाएंगे।
डाउनलोड आपका फाइल हो चुका है। इस तरीके से आप एक्सेल शीट में G S T R two B की रिपोर्ट्स को डाउनलोड कर सकते हैं और रिकन्सिलेशन अपना स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे बी टू बी का जो शीट है उसको ओपन कर लेना है। इसमें आपके जो बी टू बी के इनवाइसेस है वो शो होंगे। क्रेडिट नोट अगर कोई अमेंडमेंट है तो इस वाले शीट में आपको शो होगा। तो इस तरीके से आप अपना जो G S T R two B है डाउनलोड करके कंटिन्यू वर्क को कर सकते हैं। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं मैंने जो अपडेशन है उसको ओपन कर लिया है। Advisory on G S T R one I F F introduction of new fourteen A and fifteen A tables, जो कि ट्वेल्व मार्च ट्वेंटी फोर को इंट्रोड्यूस किया गया है। इस अपडेशन में क्या है वो मैं आपको यहाँ पे इन शॉर्ट में बता देती हूँ। जनवरी में जीएसटी के पोर्टल पे GSTR-1 में table number 14 and table number 15 add किया गया था, जो कि ई कॉमर्स ऑपरेटर के लिए था, जो ऑनलाइन बिजनेस करते हैं, जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म होते हैं जैसे कि अमेज़न हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, तो ये सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जो भी पर्सन बिजनेस करता है तो उनको GSTR-1 जो फाइल करना था fourteen, table number 14 and 15 को यूज़ करके करना था। अगर कोई मिस्टेक हो गई है टेबल नंबर 14 एंड 15 में तो आप इसको अमेंड कर सकते हैं। तो अमेंडमेंट करने के लिए यहाँ पे जो table number 15A and 14A add किया गया है अमेंड रिकॉर्ड्स में, पहले ये नहीं था। तो अगर आपने GSTR-1 अपना फैब मंथ का, जनवरी मंथ का फाइल किया है और फैब मंथ का अमेंड करना चाहते हैं तो आप अमेंड कर सकते हैं। कैसे आपको अमेंड करना है चलिए वो भी देख लेते हैं। GST Portal को लॉगिन कर लीजिए, सर्विसेज में आपको जाना है, रिटर्न में आप जाइए और उसके बाद आपको जाना है रिटर्न डैशबोर्ड में। उसके बाद वहाँ से आपको डेट को, मंथ को सेलेक्ट करना है, तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर ले रही हूँ फेब्रुअरी। सर्च में हम जाएंगे, GSTR-1 पे आपको व्यू पे क्लिक करना है। यहाँ जब आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे table number 14 and table number 15 जो कि ऐड किया गया था जनवरी में, अब इसका अमेंडमेंट आप कर सकते हैं। अगर कोई मिस्टेक्स आपसे हो गई है प्रीवियस मंथ में तो इस मंथ में आप अमेंडमेंट कर सकते हैं और वो ऐड कर दिया गया है। नीचे आपको एक कॉलम शो होगा अमेंड रिकॉर्ड डिटेल्स, इस पे नीचे जो डाउन, डाउन एरो है इस पे क्लिक कीजिए। उसके बाद जब आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो टेबल नंबर 14A और टेबल नंबर 15A आपको यहाँ पे शो होगा। तो table number 14A amend supply करना है आपको, जो
ई कॉमर्स के थ्रू किया जाता है उसके लिए, तो उस पर क्लिक करेंगे आप और यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं। तो फर्स्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पे आपको मंथ सेलेक्ट करना है, जीएसटी नंबर फिल करना है और यहाँ पे उसके बाद आप अमेंडमेंट कर सकते हैं।
आप मेरे चैनल को सर्च कर सकते हैं गूगल या फिर यूट्यूब पे सर्च कीजिए Suman Education hub. ये मेरे हिंदी चैनल का नेम है और इंग्लिश चैनल का नेम है Suman Education hub इंग्लिश। दोनों लैंग्वेज में मेरे पास चैनल है। आप पे डिपेंड है कि आप किस लैंग्वेज में अकाउंटिंग का वर्क सीखना चाहते हैं, हिंदी में या फिर इंग्लिश में। और इसी तरीके से अगर उम्मीद करती हूँ ये जो आज मैंने वीडियो शेयर की है, ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.